अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम एक और प्रोजेक्ट के प्रोटोटाइप फेस के बारे में देखेंगे जिसका नेम है cake purchase system, online home bakers cake purchase system. ठीक है, जो आपकी रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें आपने Python वगैरह को इंस्टॉल करना है, गूगल कोलैब वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं आप इसमें। तो हमने दो बच्चों के लिए ये बनाया हुआ है प्रोजेक्ट। आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो इसमें क्वेश्चन दिए हुए हैं, छः क्वेश्चन है आपके पास जिसमें उनकी स्टेटमेंट वगैरह ये दी हुई है। ठीक है, और जो छठा क्वेश्चन था उसमें आपने एक एप्लीकेशन वगैरह का यूज़ करना था या फिर बनाना था एप्लीकेशन का होम पेज का इंटरफेस। ठीक है, हमने आपको जिप फाइल दी होगी कुछ इस तरह से, आपने इसको एक्सट्रैक्ट करना था तो ये इस तरह से एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। इसको आपने अपना विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर ओपन कर लेना है। ठीक है, तो ये हमारे पास विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर ओपन हो जाएगी। तो इसमें क्वेश्चंस डॉट पी वाई की एक फ़ाइल पड़ी हुई है जिसमें पहले जो पांच क्वेश्चंस आपको दिए हुए हैं उनका सोल्यूशन यहाँ पे पड़ा हुआ है। ठीक है, पहला जो हमारे पास क्वेश्चन था वो ये था, वो कहता था use for loop split function and if to create a statement that will print out words that start with S. ठीक है, ये हमारे पास एक एक आप कह लें कि स्ट्रिंग दी, दी हुई है वेरिएबल के अंदर, जिसमें हमने क्या करना था, वो वाले वर्ड्स वगैरह को स्प्लिट करना था जो एस से स्टार्ट होते हैं, जैसे कि ये स्टार्ट हो गया, ये एस हो गया, ये सेंटेंस हो गया। ठीक है, तो इसके लिए जो हमने यहाँ पे कोड लिखा हुआ है, सबसे पहले हमने स्ट्रिंग को डिफाइन किया हुआ है, फिर हमने वर्ड्स का एक वेरिएबल बनाया हुआ है जिसमें एस टी आर यानी उसी स्ट्रिंग को लिया हुआ है और स्प्लिट का जो फंक्शन हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। ठीक है, रेंडर किया हुआ है Python से। लूप लगाई हुई है हमने फॉर लूप, जिसमें हमने चेक कर रहे हैं हर एक जो वर्ड है उसको कि वो एस से स्टार्ट होता है या नहीं। अगर वो एस से स्टार्ट होता है तो वो हमारे पास प्रिंट हो जाता है। यहाँ पे हमने स्मॉल एस भी लिया हुआ है, यहाँ हम यहाँ कैपिटल एस भी लिया हुआ है। ठीक है, इस फाइल को जब आप रन करेंगे तो क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन वैसे तो रन हो जाएंगे, लेकिन जो क्वेश्चन नंबर वन होगा वो आपने देखना है, क्योंकि अभी क्वेश्चन नंबर वन ही आप यहाँ पे कर रहे हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर वन आपके पास कुछ आंसर इस तरह से आ जाएगा जिस तरह से टीचर ने हमसे कहा हुआ है। दूसरा हमारे पास क्वेश्चन है, दूसरा हमारे पास जो क्वेश्चन है वो कहता है जी use range to print all the even numbers from zero to ten. हमने रेंज फंक्शन यूज़ करना है जिसमें ज़ीरो से टेन तक इवन नंबर, इवन नंबर क्या होते हैं जो दो पे डिवाइड होते हैं, जैसे दो चार छः आठ, ठीक है, ज़ीरो से दस के बीच में। तो ये हमने यहाँ पे भी फॉर लूप लगाई हुई है और रेंज फंक्शन यूज़ किया हुआ है जिसमें फॉर नंबर्स इन रेंज ज़ीरो से इलेवन तक, इलेवन से एक स्मॉल होगा हमारे पास टेन, इस बीच जो भी हमारे पास नंबर आ जाएंगे, जैसे हो गया ज़ीरो हो गया, टू हो गया, फोर हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, टेन हो गया, तो दस तक जितने भी दो पे डिवाइड होते हैं वो यहाँ पे नंबर प्रिंट होके आ जाएंगे।
थर्ड क्वेश्चन हमारे पास था, वो कहता था use list comprehension to create a list of all numbers between one and fifty that are divisible by three. तो हमने एक से लेकर <clears throat> पचास तक में से वो नंबर निकालने थे कोड की मदद से जो तीन पे डिवाइड हो जाते हैं। इसके लिए भी हमने फॉर लूप यूज़ की थी, जिसमें हमने रेंज फंक्शन यूज़ किया था कि एक से इक्यावन तक जितने भी हमारे पास नंबर्स लिए थे जो तीन पे डिवाइड हो जाते थे। ठीक है, ये परसेंटेज थ्री का मतलब है कि ये डिवाइड हो जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप रन करें इसको तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री भी आपके पास आ जाएगा, जिसमें three six nine twelve fifteen eighteen twenty one twenty four twenty seven ये सारे के सारे यहाँ पे वो नंबर्स आ जाएंगे जो तीन पे डिवाइड होती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे पास है, <clears throat> वो कहता है write a Python function that accepts a string and calculate the number of upper cases. एक हमारे पास ये स्ट्रिंग दी हुई है, हमने Python फंक्शन बनाना है जिसमें वो जिस तरह पहला हमारे पास क्वेश्चन था स्टार्ट विद एस लगाना था या फिर स्टार्ट विद एस हमने मालूम करना था कि एस से कौन से स्टार्ट होती हैं। यहाँ पे हमने वो वर्ड वगैरह यूज़ करने हैं या फिर बताने हैं जो अपर केस में हो और लोअर केस में हो। ठीक है, नंबर ऑफ वर्ड्स। तो ये भी हमने यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर। अगर आप यहाँ से देखें तो हमने वही स्ट्रिंग ली हुई है। ठीक है, <clears throat> आ, ये वाली हमारे पास स्ट्रिंग है, सैम्पल स्ट्रिंग, और यहाँ पे हमने एक फंक्शन बनाया हुआ है जिसमें दो वेरिएबल्स बनाए हुए हैं, अपर काउंट और लोअर काउंट। इनिशियल वैल्यूज़ उनकी ज़ीरो पे सेट करवाई हुई है। फिर हमने फॉर लूप लगाई हुई है जिसमें हर एक करेक्टर को सेट करवा रहे हैं। इसके अंदर दो फंक्शन हमने Python से रेंडर किए हुए हैं, इज़ अपर और इज़ लोअर, जो कि चेक कर रहे हैं कि ये वाला अपर में है या लोअर में है। ठीक है, वर्ड जो भी है, तो यहाँ पे हम प्रिंट करवा रहे हैं। अगर आप क्वेश्चन नंबर फोर की आउटपुट देखें तो ये आउटपुट आपके पास आ जाएगी। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास था। क्वेश्चन नंबर फाइव में भी हमारे पास यही था कि वो कहता था use list comprehension to create a list of the first letter of every word. ठीक है, इनमें से हमने क्या करवाना था, हर एक लेटर की पहले जो वर्ड था उसको हमने आउटपुट करवाना था, जिस तरह से ये वाली आउटपुट आई हुई है, तो वो भी हमने यहाँ पे करवाया हुआ है। हमने सबसे पहले स्ट्रिंग ली हुई है, क्रिएट अ लिस्ट जो भी उन्होंने दी हुई है हमने हमें। ठीक है, फर्स्ट लेटर का एक वेरिएबल बनाया हुआ है हमने, और यहाँ से हमने लिस्ट का जो ज़ीरो वाला इनिशियल वेरिएबल है या फिर ज़ीरो वाला आपके पास आ, मतलब ज़ीरो की जगह पे, ठीक है, आ, ये इसका होता है जी आ, लिस्ट के अंदर लिस्ट काउंटर भी कह सकते हैं आपको इसको, या फिर इंडेक्स भी कह सकते हैं कि ज़ीरो इंडेक्स पे जो भी आपके पास वर्ड आ जाता है उसको आपने प्रिंट करवाना है। ठीक है, इसका ज़ीरो इंडेक्स पे सी है, ये ज़ीरो इंडेक्स पे ए है, फिर ये एल है, हर एक वर्ड का आपने देखना है। ठीक है, तो इसी तरह पे इसकी भी आउटपुट आपके पास ये वाली प्रिंट होके आ जाती है।
ठीक है, दूसरी फाइल आपके पास होगी ऐप डॉट पी वाई की फ़ाइल और टेम्पलेट्स वाला एक फोल्डर होगा जिसके अंदर index dot H T M L की फ़ाइल आपके पास पड़ी होगी। ऐप डॉट पी वाई की फ़ाइल के अंदर देखेंगे तो एक फंक्शन बना होगा जिसमें हमने index dot H T M L की फ़ाइल को रेंडर किया होगा। ठीक है, तो आपने ऐप डॉट पी वाई की फ़ाइल को यहाँ से रन करवाना है। जब आप रन करवाएंगे इसको तो आपके पास ये वाली लिंक आ जाएगी। इस लिंक को आपने कॉपी करना है और अपने ब्राउज़र के अंदर जाके इसको पेस्ट करवा देना है। ठीक है, हम ये पेस्ट करवा रहे हैं यहाँ पे, तो ये आपका होम पेज आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे मैंने इमेजेस वगैरह भी लगाई हुई हैं, आप इमेजेस को चेंज कर सकते हैं। Index dot H T M L की फ़ाइल के अंदर जाएँ आप तो यहाँ पे इमेजेस वगैरह के लिंक मैंने लगाए हुए हैं। आ, जैसे कि ये आपका इमेज का एक लिंक आ जाएगा, ये वाला पिक्सल्स वगैरह से हमने इमेजेस, मैंने सारी इमेजेस एक तरह की डाली हुई है। आप यहाँ से ये वाली इमेज का लिंक जहाँ तक एंड हो रहा है, ठीक है, यहाँ तक <clears throat> कॉपी करके या कट करके कोई और इमेज भी यहाँ पे लगा सकते हैं, तो आपकी जो इमेज होगी वो भी यहाँ से चेंज हो जाएगी। ये एक बच्चे के लिए हमारे पास था, दूसरे बच्चे का हमने ये गूगल कोलैब के ऊपर प्रोटोटाइप बनाया हुआ है। ठीक है, रिक्वायरमेंट सेम थी, बस कोडिंग इनकी अलग-अलग हमने बनाई हुई है। ठीक है, यहाँ पे आपने हर एक क्वेश्चन के कोड को यहाँ पे रन करवाना है। यहाँ पे रन का ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपकी आउटपुट यहाँ पे आ जाएगी। फिर दूसरा जो आपके पास कोड होगा उसको भी यहाँ पे रन करवाना है। ये अभी कनेक्टेड में है, जब कनेक्ट हो जाएगा तब ये इसकी आउटपुट को शो करेगा। वैसे पहले से आउटपुट मैंने शो करवा के रखी हुई है। ठीक है, तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके पास यहाँ पे आ जाएंगे। ये वाले क्वेश्चंस हैं और उनका आउटपुट है, ये भी क्वेश्चन है, उनका आउटपुट है। यहाँ पे आप अगर इसका रीनेम करना चाहें कोई भी वेरिएबल का नेम तो वो भी रीनेम कर सकते हैं आप। ठीक है, अभी ये कनेक्टेड हमारे पास हो गया। ये पांच आपके पास क्वेश्चंस हैं और आपका जो यहाँ पे हमने एप्लीकेशन बनाई हुई है वो भी सेम ही है। आपने वी एल स्टूडियो कोड के अंदर इसको ओपन करना है। ठीक है, ये एप्लीकेशन को और मेन डॉट पी वाई की फ़ाइल को आपने रन करवाना है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, मैं इसी को ओपन करवा लेता हूँ। आ, ये वाला आपका प्रोटोटाइप आ जाएगा होम बेकर्स और ये एप्लीकेशन। ठीक है, जब आप मेन डॉट पी वाई की फ़ाइल के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे भी आपका एक ही फंक्शन बना हुआ है जिसमें हमने रेंडर किया हुआ है home dot H T M L को। ठीक है, यहाँ पे आपका home dot H T M L यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे आपने इसको मेन डॉट पी वाई की फ़ाइल को रन करवाना है। जब आप रन करवाएंगे तो सेम लिंक ही जनरेट होके आ जाएगा आपके पास। ठीक है, यहाँ से लिंक वगैरह को आपने कॉपी करना है, ब्राउज़र के ऊपर जाके पेस्ट करना है और इसको ये रिफ़्रेश कर देना है। ठीक है, मैं इसको वैसे ही रिफ़्रेश कर देता हूँ तो आपका जो इंटरफेस आएगा वो कुछ इस तरह का होगा। यहाँ पे हमने इमेजेस वगैरह नहीं डाली हुई, जस्ट सिंपल इसको बनाया हुआ है। ठीक है, तो ये आपका इंटरफेस इस तरह से आएगा। इसमें हमने एच टी एम एल और सी एस एस वगैरह को यूज़ किया हुआ है। जो सी एस एस का कोड है आपके पास आ, वो इस फाइल के अंदर पड़ा हुआ है, ठीक है, ये वाली स्टाइल डॉट सी एस एस के ऊपर, ठीक है। इसमें सारी चीज़ें आपके पास यहाँ पे आ जाएंगी। तो ये आपका प्रोटोटाइप था।